Airtel 5G unlimited data kaise use kare. बिल्कुल फ्री में आप airtel 5G activate करेंगे और फ्री में डाटा यूज़ करेंगे। आपका 4G data बिल्कुल भी कट नहीं होगा, मैं इस बात की गारंटी लेता हूं। इस वीडियो को अगर आप पूरा देख लेते हैं, इस स्क्रीन को आप फॉलो कर लेते हैं, 101% में गारंटी लेता हूं आप फ्री में airtel का 5G data use करेंगे। तो यहाँ पे मैं विद प्रूफ आपको दिखाऊंगा। मेरे यहाँ पे आप देख सकते हैं LTE आ रहा है, यहाँ पे आपका 4G plus आ रहा होगा। तो यहाँ पे मैं बताऊंगा आप किस तरीके से airtel का 5G data unlimited use करेंगे। तो वो आपको कैसे करना है, देखो यहाँ से तीन सेटिंग आपको करनी होगी। नंबर एक, आपको मोबाइल की सेटिंग में जाना है और यहाँ पे आपको कनेक्शन का ऑप्शन दिखेगा। आपके फ़ोन में मोबाइल नेटवर्क का हो सकता है, तो यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क पे आप क्लिक करके सबसे पहले आपके फ़ोन में जिस भी स्लॉट में airtel का सिम कार्ड पड़ा हुआ उसे आपको 5G कर लेना है। सबसे पहले आपको ये काम करना है। दूसरा, आपको अपने फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है उसे आपको अपडेट कर लेना है। ठीक है, आप सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पे केवल आपको डालना है सॉफ्टवेयर अपडेट। क्या डालना है? Software update. तो यहाँ पे आपका फ़ोन अगर अपडेट के लिए बोल रहा होगा तो आपको अपने फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है उसे अपडेट कर लेना होगा। अपडेट करने के बाद आपको यहाँ से बाहर निकलना है। अब आपको अपने सेटिंग में जाना है और यहाँ पर आपको देखो क्या करना है, यहाँ पर आपको डालना है, यहाँ पे डालना है airtel thanks. अब आप कहेंगे ये सब कुछ कर चुका हूँ फिर भी नहीं हो रहा है, तो यार लास्ट में बहुत ही यूनिक तरीका आपको बताऊंगा। ठीक है, तो airtel thanks में डाल देता हूँ। airtel thanks डालेंगे, यहाँ पे आपको airtel thanks का ऐप डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, जैसे कि मैं आपको अभी दिखा देता हूँ, मेरे फ़ोन में ऑलरेडी पहले से डाउनलोड है, इंस्टॉल है, ये देख सकते हैं। ठीक है, तो आपको इस ऐप में इस ऐप में चले जाना है, ओपन करना है इसे। ठीक है, जैसे मैं ओपी ओपन कर लेता हूँ अभी। अब यहाँ पे देखो क्या करना है, ओपन करने के बाद यहाँ पे ये आप देख सकते हैं five G B unlimited data मैंने यहाँ पे चालू कर लिया है। अब मैं आपको दिखाऊंगा इसे क्लेम कैसे करना है। तो क्लेम करने के लिए आपको यहाँ पे फर्स्ट पेज पे ही आ जाना है इस तरीके से। ठीक है, और यहाँ पे थोड़ा वेट करना है, नेटवर्क इशू है क्योंकि अभी फाइव जी आएगा इसलिए इशू आ रहा है। अब यहाँ पे देखो नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करना है, तो ये देख सकते हैं क्लेम unlimited data, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको थोड़ा वेट करना जब तक नेक्स्ट पेज रिफ्रेश होकर आपके सामने ना आ जाए। ठीक है, ये देख सकते हैं आ चुका है यहाँ पे ऑप्शन। अब आपको क्या करना है, कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे आपको क्लेम नाउ कर देना है। क्लेम नाउ पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपको थोड़ा वेट करना है, आपके फ़ोन में एक मैसेज आ जाएगा और आपका काम हो चुका है। ये देख सकते हैं अभी गोल गोल घूम रहा है, अभी मैसेज आ जाएगा। ये आप देख सकते हैं request successfully activate 5G data. यहाँ पे आप देख सकते हैं चेक your 5G, ये देख सकते हैं कंग्रेचुलेसन का ऑप्शन भी यहाँ पे आ चुका है और चेक your 5G readings यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं क्लिक करके आपके एरिया में 5G अभी अनेबल हुआ है कि नहीं हुआ है। ये देख सकते हैं फ्री फ्री। आप यहाँ पे एक मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ, मैंने एक स्क्रीनशॉट लिया था, ठीक है, जैसे कि अभी मैं आपको दिखाऊंगा उस स्क्रीनशॉट का मतलब क्या है, ठीक है, जैसे कि आपको इसका पता होना चाहिए, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे बहुत से लोगों की शिकायत ये है कि मुझे 5G डाटा नहीं मिल रहा है, 5G तो एक्टिवेट है लेकिन 4G डाटा कट जाता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे अगर आपके airtel की सिम में 5G इस तरीके से लिखा आ रहा है और यहाँ पे डार्क आ रहा है, ये देख सकते हैं डार्क, तब तो आपका 5G डाटा ही कटेगा, ठीक है। अगर आपको इस तरीके से दिख रहा है, ये देख सकते हैं यहाँ पे सर्कल आ रहा है, इसके ऊपर सर्कल आ रहा है 5G के ऊपर, तो ये आपका 4G डाटा कट रहा है, क्योंकि ये आपका 5G नेट ऑन हो चुका है लेकिन यहाँ पे यहाँ पे सर्कल आ रहा है, डार्क सर्कल नहीं आ रहा है, तो आपका 4G डाटा कट रहा है। तो आपको क्या करना है, इस डार्क सर्कल को लेके आना है। ये देख सकते हैं डार्क सर्कल को, तो इसे आप कैसे लेके आ सकते हैं वो भी तरीका मैं आपको बताऊंगा। आपको बस इस वीडियो को लाइक कर देना है। अब यहाँ पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको कॉर्नर पे इस तरीके से ही देख सकते हैं, बीच में ही मोबाइल डाटा का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे जो भी आपका airtel का सिम है उसे आपको एक बार डिस्कनेक्ट करना है और यहाँ पे आप फिर से उसे कनेक्ट कर दीजिए और यहाँ पे आपका 5G data unlimited start हो जाएगा। अगर आप मुझ पर विश्वास करते हैं तो 100% ज़रूर हो जाएगा। जय हिंद।